आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे नायका स्टॉक के बारे में। 135 का प्राइस ट्रेड कर रहा है, 8% की अप ट्रेंड दिखी, रिजल्ट बहुत बेहतर नहीं रहे, लेकिन जो डाउन ट्रेंड था वो यहाँ से ओवर होते हुए दिख रहा है। एक वॉल्यूम ब्रेकआउट हाई वॉल्यूम के साथ आज ब्रेकआउट देखने को मिला और यहाँ देखेंगे कि 126 से 126 से स्टॉक ने 136 तक के लेवल्स को टच करे। आगे इस एपिसोड को बढ़ाएं इससे पहले I hope कि आपने मार्केट साइंटिस्ट प्रीमियम के नाम से जो टेलीग्राम है उसको ज्वाइन कर लिया, जो कि बिल्कुल फ्री है। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जिससे कि आपके जो इंपॉर्टेंट अपडेट हैं आप उसको मिस ना करें। इसके साथ ही जो डिस्क्रिप्शन का लिंक है वहां से चाहें तो अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जिससे कि आपको एक्टिव ट्रेडिंग कम्युनिटी और लर्निंग ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा। यहां देखें तो 135 का प्राइस ट्रेड कर रहा है। इसके साथ ही देखेंगे तो रिसेंट के न्यूज़ कुछ भी नहीं है, यहाँ रिजल्ट वीक रहे थे उसका ही बात दिख रहा है। यहाँ देखें तो डिलीवरी काफ़ी बेहतर दिख रही है और टेक्निकली एक ब्रेकआउट होते हुए दिखा है। मंथली, वीकली और डेली टाइम फ्रेम पॉजिटिव दिख रहा है। ये continuous lower low lower high में दिख रहा था और लोअर लो लोअर हाई जो है ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग बियरिश ट्रेंड माना जाता है। यहाँ से कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट किया है, 142 के ऊपर बड़ा ट्रेंड दिखेगा, जहां 162, 230 और 300 ये तीन टारगेट नेक्स्ट 1.5 टू 2 ईयर के ड्यूरेशन में दिखेगा। ओवरऑल इस समय भी चाहें तो धीरे धीरे बाइंग कर सकते हैं 124 के नीचे के एसएल के साथ, और यहां से मिनिमम 160 का टारगेट तो नेक्स्ट थ्री मंथ में होना ही चाहिए।